सूर्य का राशी परिवर्तन इन राशियों को देगा छपपर खाड कर लाब। दोस्तों, जोतिश में आत्मा का कारक माने जाने वाले सूर्य 12 फरवरी को शनी की मकर राशी से निकल कर शनी की ही कुम राशी में प्रविश करेंगे। इसे कुम संकराती के नाम से जाना जाएगा। सूर्य का राशी परिवर्तन जोतिश की दृष्टी से बहुत ही महत्वपुन माना जाता है। सूर्य पूरे साल में सभी 12 राशियों का गोचर करते हैं और एक राशी में एक महिना रहते हैं। 12 फर्वरी को सूर्य कुम राशी में प्रवेश करने के बाद 14 मार्च तक इसी राशी में रहेंगे और उनका यह गोचर देश दुनिया के साथ सबी 12 राशियों को भी प्रभावित करेगा। सूर्य ऐसा ग्रह है कि जो कभी वक्री गती नहीं करता हैं। वहीं कुंडली में ये आत्मा का कारक ग्रह होने के साथ ही हमारे मान सम्मान वा अफमान का भी कारक माना जाता है। जिस व्यक्ती की कुंडली में सूर्य मजबूत इस्तिती में होता है उसे समाज में मान सम्मान मिलता है। सूर्य जीवन में उच्पद, मान सम्मान, पुरुसकार और लोग प्रियता के भी कारक माने गए हैं। सूर्य को पीता माना गया है, ऐसे में माना जाता है कि सूर्य जब शुप होते हैं तो पीता का पूर्ण स्योग प्राप्त होता है, साथ ही सूर्य प्रधान व्यक्ति की वानी ओजपुन और व्यक्ति जो उनका व्यक्तितव होता है वो अक्रशक होता है, ऐसे लोग मांत मान के साथ किसी प्रकार का कोई समझाता करना पसंद नहीं करते हैं । 12 फरवरी को सूर्य कुम राशी में गोचर करने जा रहे हैं तो सूर्य परिवर्थन 12 राशियों पर असर डालेगा कुछ राशियों को तो छप पर फाड़ कर लाप्राप्त होगा। दोस्तों मेश राशी के जातकों के लिए सूर्य का राशी परिवर्तन खुशकब्री लेकर आ रहा है इस परिवर्तन से मेश राशी के जातकों की आमधनी में जबर्दस बड़ोतरी होगी और लाप के भी कई मार खुलेंगे विशप राशी वालों को समाज में यश्मान मिलेगा और अगर नौकरी पेशा है तो परमोशन का योग बनेगा मिथुन राशी वालों का आत्म विश्वास पड़ेगा और अधूरे पड़े कार्य पूरे होंगे कारेशेत्र में आपका प्रभाव भी बढ़ेगा कर्क राशी वालों को अपने पिता की सेहत का खास ख्याल रखना होगा और कारेशेत्र में वाद विवाद से बचना होगा सीहा राशी वालों के लिए सूर्य का राशी परिवर्तन छप पर फाड़ कर लाब देगा स्वास्त भी बढ़िया रहेगा और अच्छी खबरे मिलेगी जिससे मन प्रसंद रहेगा कर्ण्या राशी वालों को कोट कचैरी के मामलों में तो सफलता मिलेगी लेकिन सेहत का ख्याल रखना होगा उतावला पन दिखाने से बचना होगा तुला राशी वालों के नीजे समंदों में सूरे का यह गोचर थोड़ी अर्स वीदा जन्नक इस्तिती दे सकता है लेकिन परमोशन का योग भी बनाएगा और कारेशेत्र में व्रीदी होगी व्रिक्षिक राशी वालों को भी इन्वेस्मेंट से बचना होगा लेकिन यह धन व्रीदी का समय हो सकता है जो मेनत अभी तक की थी उसका उचित फर मिलेगा और धन संचित करने में आप सफल होगे धनू राशी वालों को हर स्थान पर मान समान की प्राप्ति होगी लोग प्रीता में व्रीदी होगी लोग आपकी बातों को घंबीरता से सुनेंगे मक्कर राशी वालों के लिए सूर्य का गोचर अधिक अनुकूल देने वाला नहीं माना गया है ऐसी सिति में आपको इस गोचर में इस गोचर के मिश्रित परिनाम होंगे स्वास्त संबंदिद परेशानिया आपको कश्ट देगी इस गोचर के परिनाम स्वरूप आपकी आमदनी में भी गिरावट देखने के को मिल सकती है लेकिन संतान पक्ष के लिए ये गोचर अच्छा रहेगा कुम्ब राशी के जातकों के व्यक्तितव में कई तरह के बदलाब देखने को मिलेंगे आत्मविश्वास में व्यद्धी होगी कुम्ब राशी के जातक इस समय अपनी सेहत का खास ख्याल रखें मीन राशी वालों के लिए अच्छी खबर है सूरे देव की क्रिपा से प्रोफेशनल में उनत्ती मिलेगी और कारेभार भी बढ़ेगा जिसे आपकी व्यद्धी होगी और आप बहुत ही पावरफुल बनेंगे धन्यवाद दोस्तों